एक तरफ अश्विन, दूसरी तरफ जेम्स एंडरसन। मतलब इस मैच में इंस्पिरेशन के लिए बहुत कुछ था, इस मैच में याद करने के लिए बहुत कुछ था, और था कुछ तो राहुल द्रविड़ का ये कहना कि रोहित शर्मा के साथ काम करके बड़ा मजा आ रहा है। मैं हूं फारूक, मेरे साथ है अंश। Dharamshala में इतिहास लिखा गया अंश, और 115 साल के बाद हमारी टीम पहला मैच हारने के बाद एक सीरीज को 4-1 से जीती है।
मुझे तो सिर्फ एक डायलॉग याद आ रहा है, वो टूटा है गाबा का घमंड नहीं, इस बार <laughs> बेसबॉल का घमंड तोड़ दिया है।
बिल्कुल टूटा है,
क्योंकि जब सीरीज शुरू हुई तो बहुत बातें थी, स्पेशली इंग्लिश मीडिया में, क्योंकि बहुत चर्चा में रहते हैं, अलग अलग तरह की बातें आई।
बहुत बहुत बहुत।
एक्सपर्ट्स कुछ कह रहे थे कि पाँच जीरो से England जीत जाएगी, कोई कह रहा था 4-1 से जीत जाएगी। अब जरा आप रिकॉर्ड देख लीजिए कि कौन कितने मार्जिन से जीता है, और ये जीत की वैल्यू बहुत ज्यादा है क्योंकि सारे बड़े प्लेयर्स चले गए थे।
बिल्कुल सही बात है, बहुत ज्यादा जीत की वैल्यू है।
मतलब रोहित की दाद देनी पड़ेगी इस युवा टीम के साथ जो उन्होंने करके दिखाया है। I don't think बहुत कप्तानों ने ऐसा किया है।
नहीं, बिल्कुल सही बात आप कह रहे हैं कि आपके पास देखिए ना, आपको विराट कोहली सबसे बड़ा नाम, जिससे आप ये उम्मीद करते हो कि अगर वो India में खेल रहा है और England जैसी टीम के सामने खेल रहा है तो 3-4 शतक तो कहीं नहीं रखे, वो नहीं है आपके साथ।
हम्म। हाँ।
केएल राहुल इंजर्ड होकर के चले गए, जडेजा कुछ मैचेस में नहीं थे, एक में अश्विन को जाना पड़ गया था बीच में, शमी नहीं है, बड़े बड़े नाम आपके साथ नहीं है, लेकिन उसके बावजूद डेब्यूटेंट्स आते हैं, आप उनको अच्छा माहौल देते हो, अच्छा ओवरऑल मतलब टीम बैलेंस अच्छा रहता है, और उसके बाद हर इंसान परफॉर्म करके देता है।
बिल्कुल ऐसा लगता है कि बस रोहित शर्मा ने कहा कि आप भेजते जाइए, आकाशदीप को भेजिए, आप पाटीदार को भेजिए, आप पडिक्कल को भेजिए, सरफराज को भेजिए, मैं आपको जिता कर दूंगा मैचेस, आप मुझे जो भी प्लेयर्स आपके पास हैं वो ला कर दीजिए, और वो करके दिखाया। मतलब एकदम पिक्चर परफेक्ट ये मैच था। चाहे आप बड़े से बड़े रिकॉर्ड्स की बात करें, जायसवाल ने एक फिफ्टी लगाई, उसके बाद रोहित शर्मा का शतक, शुभमन गिल का शतक, जेम्स एंडरसन के सात सौ विकेट्स और अश्विन के हंड्रेड टेस्ट में एक फाइव विकेट हॉल। तो बहुत अच्छा ये मैच था इंडियन फैंस के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अश्विन के लिए तो खैर बहुत अच्छा दिन रहा। मतलब आप कहते हैं ना अपने बड़े दिन को और बड़ा बना लिया अश्विन ने।
हम्म।
अश्विन के पास 100 टेस्ट मैच का, उनकी फैमिली वहां पर थी, सारे फैंस वहां पर थे, और वहां पर पहली इनिंग में 4 विकेट लेते हैं, एक विकेट से चूक जाते हैं। उस टाइम पर जब कुलदीप एज अ रेस्पेक्ट उनको कहते हैं आप बॉल लेकर चले जाइए क्योंकि आपका 100 टेस्ट है, वो कहते हैं नहीं नहीं आप लेकर जाइए। थोड़ी सी वो आपस में वो होती है, कुलदीप को लास्ट में बॉल देते हैं और कहते हैं अभी नहीं, अगली इनिंग में, अगली इनिंग में आऊंगा, फाइफर लूंगा, फिर खुद बॉल लेकर के जाऊंगा।
हाँ।
और अगली इनिंग में आते हैं, फाइफर लेते हैं और खुद बॉल लेकर के जाते हैं वहां से, और बड़े इत्मीनान से, बड़े चौड़ में। और क्यों ना, आपने जब अपना टेस्ट सीरीज, आपने जब टेस्ट अपनी करियर शुरू करा, फाइफर से शुरू करा, 100 मैच कंप्लीट करे, फाइफर से कंप्लीट करे, तो आपका नाम जाहिर सी बात है धुरंधरों में रखा जाएगा।
हम्म।
और इसी वजह से अनिल कुंबले ने भी कहा कि अश्विन रुकना नहीं, 500 नहीं, 600 नहीं, 700 विकेट तक जाओ, और उससे आगे भी जा सकते हो जाओ, अभी तुम में बहुत दमखम बाकी है, तो रुकना नहीं।
हम्म।
तो चलिए देखते हैं अश्विन कहां तक आगे बढ़ते हैं। लेकिन अश्विन के अलावा कुछ बल्लेबाज, उनके बारे में बात करना जरूरी है, जैसे शुभमन गिल। फॉर्म वापस आया शुभमन गिल का, और बहुत जरूरी फॉर्म था। मतलब इस सीरीज से पहले यूं कहें कि पहले टेस्ट मैच तक शुभमन गिल स्ट्रगल कर रहे थे, उनको लगता था कहीं ऐसा ना हो कि उनको बाहर कर दिया जाए।
बिल्कुल, शुभमन गिल की रिडेम्पशन की स्टोरी आई है इस सीरीज में, क्योंकि बाहर भी किया जा सकता था। और पिछले कुछ सीरीज देखेंगे तो सबसे बड़ा जो एक मेजर थ्रेट था वो उनकी नंबर तीन की पोजीशन थी, क्योंकि जस्टिफाई नहीं कर पा रहे थे।
बिल्कुल।
इससे पहले जो शूज फिल करने थे वो पुजारा और राहुल द्रविड़ के थे, तो इसलिए बहुत ज्यादा नजरें उन पर थी कि वो किस तरह से खेलेंगे, क्योंकि अभी ये साल सिर्फ शुरू हुआ है, खत्म नहीं हुआ है। अभी आपको ऑस्ट्रेलिया जाना है एक बड़ी सीरीज के लिए, तो ऐसे में अगर जिस तरह से यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल, रोहित शर्मा खेल रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया को थोड़ा सा डरा दिया होगा अभी से कि ये टीम आएगी आपके पास खेलने।
खत्म नहीं हुआ है। बिल्कुल। बिल्कुल सही कह रहे हैं, डरा दिया होगा, क्योंकि आप इस सीरीज में देखिए यशस्वी सबसे ज्यादा रन, जबरदस्त बल्ला चला, रोहित शर्मा वापस फॉर्म में आ गए, सवाल उठ रहे थे उन पर, दो सेंचुरी लगा दी।
हम्म बिल्कुल
जेफरी बाइकॉट ने कहा था कि ये बूढ़े हो चुके हैं, अब आपको कुछ नहीं दिखेगा इन पे छोटे छोटे कैमियोज के अलावा, दो दो सेंचुरी लगा दी उनके बोलते ही। फिर उसके बाद शुभमन गिल वापस टच में आ गए। अगर आप मिडिल ऑर्डर को देखें, माना कि अय्यर चले गए लेकिन सरफराज खड़े हैं, लगातार हाफ सेंचुरी हाफ सेंचुरी लगा रहे हैं। देवदत्त पडिक्कल आते हैं, पहली तीस बॉल में सात चौके लगा देते हैं। तो हर तरफ से आप देखें हमारी यूनिट बहुत स्ट्रांग दिख रही है, चाहे गेंदबाजी को देखें या फिर आप बल्लेबाजी को देखें। और इस पूरे टेस्ट मैच में एक कंप्लीट परफॉर्मेंस, एक कंप्लीट टीम की तरफ से। अब देखना यह है कि आगे आईपीएल में किस तरह से ये खिलाड़ी अलग-अलग टीमों में जाकर के अपने आप को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए तैयार करते हैं, क्योंकि एक बड़ा टूर्नामेंट हमारे सामने है। वर्ल्ड कप का फाइनल नहीं जीत पाए, लेकिन उम्मीद करेंगे कि एक नई टीम के साथ, क्योंकि नई मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हो सकता है उसमें कुछ नए खिलाड़ी भी आपको दिखें। रिंकू सिंह दिख सकते हैं और यू नेवर नो आपको, क्योंकि शमी नहीं है तो एक, एक नया पेसर दिख सकता है। नए से मेरा मतलब जिन्होंने वर्ल्ड कप नहीं खेला, हो सकता है अर्शदीप दिख जाए,
हाँ बिल्कुल, हो सकता है आकाशदीप दिख जाए, कुछ भरोसा नहीं है इंडियन टीम का इस टाइम।
हो सकता है आकाशदीप दिख जाए, तो you never know IPL में कौन आ सकता है कौन नहीं। लेकिन आपसे मैं जरूर पूछना चाहूंगा कि आईपीएल के कौन वो दो खिलाड़ी हैं जो आपको लगता है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में India के साथ रहेंगे और आईपीएल में नहीं हो सकता है वो India खेल भी चुके हो बट कम मैचेस खेले हो, चाहे रिंकू हो सकते हैं, आकाशदीप हो सकते, कोई भी हो सकते हैं। तो दो नाम मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं जो आपको लगता है कि इस टीम के साथ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जोड़ सकते हैं। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं।